नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में। तो आज हम सीखने वाले हैं डिहाइड्रेशन के बारे में, मतलब कि निर्जलीकरण या फिर शरीर के अंदर पानी की कमी हो जाना। तो उसके बारे में हम डिटेल में स्टडी करेंगे कि जानेंगे कि डिहाइड्रेशन होने के कारण क्या होते हैं, लक्षण क्या होते हैं, मतलब कि Symptoms क्या डेवलप हो सकते हैं और कैसे हम ये कंडीशंस का इलाज कर सके। तो यहाँ पे मैं आपको कुछ रीजंस बताऊँ कि जिसके कारण डिहाइड्रेशन की कंडीशंस होती है। तो सबसे पहला रीज़न यह है कि आपको बहुत ज़्यादा पसीना आता है, तो उसके कारण भी आपके शरीर में से इलेक्ट्रोलाइट और पानी की कमी हो सकती है। दूसरी कंडीशन कि आपको काफ़ी ज़्यादा सीवियर जो है वो वॉमिटिंग हो रही है, काफ़ी ज़्यादा आपको उल्टी हो रही है, तो वो भी एक रीज़न बनता है डिहाइड्रेशन के, because जो उल्टी होती है तो उसके साथ भी जो वाटर लॉस होता है, पानी जो है वो उसके साथ जो है शरीर में से बाहर जाता है, तो ऐसे कारण भी डिहाइड्रेशन हो सकता है। तीसरा एक रीज़न है डायरिया, मतलब कि आपको लूज मोशन हो रहा है, वाटरी डायरिया हो रहा है, तो उसके कारण भी आपको ये प्रॉब्लम जो है वो हो सकता है। फिर चौथी कंडीशन हम देखें तो आपको बहुत ज़्यादा जो है वो पेशाब लगता है, यूरिनेशन बहुत ज़्यादा हो रही है और सामने आप पानी बहुत कम पीते हैं, तो उसके कारण भी डिहाइड्रेशन का प्रॉब्लम हो सकता है। फिर आप जो है वो बहुत कम पानी पीते हैं कि जो पूरे दिन में समझो कि मिनिमम दो से तीन लीटर जितना पानी पीना चाहिए, पर उससे भी बहुत कम पानी आप पीते हैं तो भी आपके शरीर की जो ज़रूरियात है पानी की वो पूरी नहीं होगी और उसके कारण आपको डिहाइड्रेशन जो है वो हो सकता है। तो उसकी डिटेल स्टडी करते हैं आज के लेक्चर में और जानते हैं डिहाइड्रेशन के बारे में। तो ऐसे ही सीखे बहुत सारी बीमारियों के बारे में Medicine कोर्स में PHARMAROCKS के ऊपर। तो ये कोर्स स्पेशली हमने आपके लिए डिज़ाइन किया है PHARMAROCKS के ऊपर कि जहाँ पे आप अलग अलग बीमारियों के बारे में सीखते हैं, दवाओं के बारे में सीखते हैं, उनके यूज़ क्या होते हैं, dose, side effect and warning and contraindications की डिटेल स्टडी कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऊपर। तो ऐप को डाउनलोड करें या फिर हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं nine zero one six three one two zero two zero पे Medicine कोर्स को ज्वाइन करने के लिए। तो अब समझते हैं डिहाइड्रेशन के बारे में कि जिसको हम निर्जलीकरण भी कहते हैं। निर्जलीकरण मतलब कि आपके शरीर में से पानी जो है वो कम हो जाना। तो जैसे हमने स्टार्टिंग में रीजंस देखे कि बहुत सारे ऐसे अलग अलग रीजंस होते हैं कि जिसके कारण शरीर में से पानी जो है वो काफ़ी कम हो जाता है, इलेक्ट्रोलाइट की कमी हो जाती है और उसके कारण जो एक मेडिकल कंडीशंस प्रोड्यूस होती है उसको हम कहते हैं डिहाइड्रेशन। कि स्पेशली शरीर में पानी की कमी होना और जो नॉर्मली जो हमें हमारे शरीर को पानी चाहिए उसके कंपेयर में शरीर में जब पानी कम हो जाता है तो ये कंडीशन को हम डिहाइड्रेशन कहते हैं। तो यहाँ पे जो आप डायग्राम में देख रहे हैं कि पर्सन के अंदर धीरे धीरे पानी जो है वो कम हो रहा है, कि जैसे हमने अलग अलग रीजंस देखे कि किसी को वॉमिटिंग बहुत ज़्यादा हो रही है, लूज मोशन ऐसे हो रहे हैं कि जिसके कारण वाटरी डायरिया के कारण पानी बहुत जा रहा है। उसी तरह से यूरिनेशन ज़्यादा हो रही है या फिर काफ़ी ज़्यादा पसीना आ रहा है, तो इसके कारण भी शरीर में से जो है वो पानी की कमी हो जाती है। तो एटलीस्ट दो से तीन लीटर जितना पानी जो है वो दिन में पीना चाहिए, because हमारे शरीर के अंदर हेल्दी कंडीशंस के अंदर सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट जितना जो है वो पानी होता है। बट डिहाइड्रेशन के अंदर हम देखें तो यहाँ पे आप देखो कि फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट जितना पानी जो है वो हो जाता है कि जो नॉर्मल सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट जितना होता है। तो किसी भी पर्सन को दिन में एटलीस्ट आठ ग्लास जितना जो है वो पानी पीना चाहिए और एक ग्लास के अंदर मिनिमम दो सौ पचास एम एल जितना पानी। तो उस तरह से आपकी जो डेली मिनिमम रिक्वायरमेंट है पानी की कि दो से तीन लीटर जितना आपको पानी पीना चाहिए वो पूरा हो जाए। Because यहाँ पे आप देखो कि हमारे अलग अलग ऑर्गन्स के अकॉर्डिंग टू उसमें पानी की मात्रा कितनी होती है। तो ब्रेन जो है वो उसके अंदर सेवेंटी फाइव परसेंट जितना पानी होता है, ब्लड के अंदर भी एटी थ्री परसेंट है, हार्ट के अंदर सेवेंटी नाइन, बोन्स के अंदर ट्वेंटी टू परसेंट, मसल्स के अंदर सेवेंटी फाइव, लीवर के अंदर एटी फाइव परसेंट और किडनीज के अंदर एटी थ्री परसेंट जितना पानी होता है। तो आप समझ लो कि आपके शरीर के अंदर डिहाइड्रेशन हो जाता है, पानी की कमी हो जाती है, तो सबसे पहले ये अलग अलग ऑर्गन्स के ऊपर भी असर पड़ सकती है। तो रीजंस ऑलरेडी हमने आगे शुरुआत में भी डिस्कस किए, तो अब जानते हैं उसके Symptoms के बारे में। तो सबसे पहले समझो कि डिहाइड्रेशन होता है किसी को तो बहुत ज़्यादा जो है उसको प्यास लगती है। सेकंड, ड्राई माउथ, मतलब कि आपको गला सूख रहा है ऐसा आप फील कर सकते हैं। एज वेल एज माउथ नहीं, सिर्फ और सिर्फ माउथ के अलावा हम देखें तो आपके आईज में भी आपको ऐसा फील हो रहा है कि आप वहाँ पे सूखापन आपको फील होता है। एज वेल एज आपकी लिप्स जो है वो काफ़ी ड्राई हो रहे हैं ऐसा आप फील करते हैं। हार्ट बीट जो है वो इंक्रीज हो सकते हैं ऐसे कंडीशन में, सिर दर्द जैसा फील होता है, और स्किन जो है वो आपको ड्राई हो रही है ऐसा आप फील करते हैं, और यूरिनेशन की फ्रीक्वेंसी जो है वो काफ़ी कम हो जाती है। फिर यूरिन की हम बात करें तो यूरिन जो है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग स्मेल वाला बन जाता है या फिर उसका कलर भी डार्क हो जाता है। फिर आपको जो है वो लाइट हेडेक जैसा या फिर काफ़ी हैवी हेडेक भी कुछ लोगों को देखने को मिलता है, डिजीनेस फील करता है, थकान या फिर आप कमजोरी जैसा फील करते हैं डिहाइड्रेशन के कारण, और dry mouth, lips and eyes जैसे हमने आगे भी डिस्कस किया उसी तरह से, और यूरिनेशन जो है वो चार टाइम से भी कम जितना हो जाता है पूरे दिन में, because आपके शरीर में पानी ही कम हो जाए तो किडनीज भी बहुत कम यूरिन फॉर्मेशन करती है और उसके कारण ये सब Symptoms डेवलप होते हैं। तो अब बात आती है प्रिवेंशन की, because prevention is better than cure. तो प्रिवेंशन के लिए सबसे पहले तो आपको हाइड्रेटेड रहना है कि डिहाइड्रेशन ना हो, इसलिए आपको ऐसा फूड लेना है या फिर ऐसे फ्रूट्स ले सकते हैं कि जिससे आपके शरीर के अंदर पानी की मात्रा जो है अच्छे से बनी रहे। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि आप वाटर मेलन मतलब कि जो कलिंगड़ होता है वो खा सकते हैं, या फिर प्लेन वाटर भी आप रेगुलर पी सकते हैं।
अंगूर वगैरह खा सकते हैं, या फिर ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिए पूरे दिन के दौरान। फिर अगर आपको बाहर जाना होता है धूप में तो ख़ास ऐसा ध्यान रखें कि आप अवॉइड करें या फिर बहुत कम आउटडोर टाइम आप बिताएं, या फिर आपको जाना पड़ता भी है तो आपको पानी जो है वो रेगुलर पीते रहना चाहिए, हाइड्रेटेड रहना चाहिए। फिर खाने में हाइजेनिक जो फूड होते हैं वो खास आप लीजिए, because जो एक रीज़न है यहाँ पे डायरिया एंड वॉमिटिंग। तो डायरिया वॉमिटिंग होने के कुछ रीजंस होते हैं फूड पॉइजनिंग, और फूड पॉइजनिंग हमें पता है कि जो अनहाइजेनिक फूड होता है या फिर ऐसा कुछ आप कॉन्टामिनेटेड पानी पी लेते हैं तो उसके कारण आपको नोजिया, वॉमिटिंग, डायरिया जैसे कंडीशन होते हैं, और वो एक रीज़न है डिहाइड्रेशन का। तो आपको खास ये ध्यान रखना है कि आप जो भी कुछ खाना खाते हैं या फिर पानी पीते हैं तो उसमें हाइजेनिक कंडीशन मेंटेन हो रही हो, उसी तरह से आप फूड लीजिए। और अगर आप हैवी एक्सरसाइज करते हैं धूप के अंदर या फिर आउटडोर कंडीशन में तो उसको जो है वो लिमिट कर देनी चाहिए कि जिससे आप डिहाइड्रेशन से जो है वो बच सकते हैं, मतलब कि प्रिवेंशन करना काफ़ी ज़रूरी है। फिर आप वाटरमेलन खा सकते हैं या फिर उसका जूस बनाकर भी पी सकते हैं, जिसको हम कहते हैं कलिंगड़ का जूस, गन्ने का जूस भी आप पी सकते हैं, या फिर जो कच्चे आम का जूस बनाकर आप ले सकते हैं। बटर मिल्क जो छाछ होती है वो आप खास ले सकते हैं, ग्रेप्स खा सकते हैं जिसको हम अंगूर कहते हैं, लेमन जूस मतलब कि नींबू का पानी या फिर नींबू का जूस आप ले सकते हैं। कोकोनट वाटर भी यहाँ पे एक बेस्ट ऑप्शन, because उसमें भी पानी की मात्रा जो है काफ़ी ज़्यादा मिलती है आपको, और उसके अंदर इलेक्ट्रोलाइट्स भी आपको मिल जाते हैं कोकोनट वाटर से। और कोकम शरबत भी एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन बनता है हाइड्रेटेड रहने के लिए डिहाइड्रेशन के दौरान। तो अब बात ले है कॉम्प्लिकेशंस के कि अगर डिहाइड्रेशन होता है तो उसके कारण कौन से प्रॉब्लम क्रिएट हो सकते हैं। तो सबसे पहला प्रॉब्लम है वो है हीट स्ट्रोक, मतलब कि आपको लू लग सकती है अगर आपको डिहाइड्रेशन की कंडीशन है। सेकंड, मिर्गी के दौरे पड़ सकता है अचानक से, because उसके अंदर इलेक्ट्रोलाइट लॉस होते हैं, तो सीजर या फिर एपिलेप्सी के कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। ऑर्गन फेलियर, मतलब कि आपके जो ऑर्गन्स है शरीर के किसी भी अंग को डैमेज कर सकती है और डिहाइड्रेशन की कंडीशन। आपके ब्रेन के फंक्शन के ऊपर असर पड़ सकता है, मतलब कि जैसे हमने आगे बात की कि अलग अलग ऑर्गन्स के अंदर पानी की मात्रा होती है, तो समझो कि पानी ही कम हो जाएगा तो वो जो ऑर्गन्स है उनके फंक्शंस के ऊपर असर पड़ता है, और कुछ केसेस के अंदर पेशेंट कोमा में भी जा सकता है या फिर उसकी डेथ भी हो सकती है। तो इसको तुरंत ट्रीट करना ज़रूरी है। तो अब बात करते हैं Treatment की। तो सबसे पहले Treatment में पेशेंट को जो है वो रिहाइड्रेट किया जाता है, मतलब कि उसको बहुत ज़्यादा पानी दिया जाता है। अगर पेशेंट ऐसी कंडीशन में है कि वो बैठ भी सकता है और पानी पी सकता है तो प्राइमरी Treatment के तौर पे सबसे पहले आपको उसे पानी देना है। सेकंड, साथों साथ आप ORS भी उसको दे सकते हैं because electrolyte loss होता है इस ये कंडीशन के दौरान। तो इलेक्ट्रोलाइट को फिर से बैलेंस करने के लिए ORS की जो थेरापी है कि ORS जो ओरल रिहाइड्रेशन और सॉल्ट या फिर जो सॉल्यूशंस हम कहते हैं वो बनाकर पेशेंट को तुरंत देना चाहिए। तीसरी कंडीशन है यहाँ पे कि अगर ORS अवेलेबल नहीं है तो प्लेन पानी देना चाहिए, या फिर आप जैसे हमने आगे बात की कि आप लेमन जूस उसको दे सकते हैं, फिर कोकोनट वाटर वगैरह दे सकते हैं, या फिर ऑरेंज जूस है, गन्ने का रस है, जो भी पॉसिबल हो वो आप दे सकते हैं। बट ध्यान ये रखना है कि आपको जो सॉफ्ट ड्रिंक्स वगैरह होते हैं कि यहाँ पे जो आप अलग अलग सॉफ्ट ड्रिंक्स देख रहे हैं तो वो सॉफ्ट ड्रिंक्स जो है वो पेशेंट को नहीं देने हैं, because इससे प्रॉब्लम क्या हो सकती है कि सॉफ्ट ड्रिंक्स देने से डायरिया का कॉम्प्लिकेशंस जो है वो बहुत ज़्यादा हो सकता है। तो किसी भी सॉफ्ट ड्रिंक को आपको यहाँ पे डायरिया के डिहाइड्रेशन के कंडीशन में यूज़ नहीं करना, because उसके कारण जो है वो डायरिया और ज़्यादा बढ़ सकता है, तो पेशेंट के कंडीशंस और ज़्यादा ख़राब हो सकते हैं अगर आप कोई सॉफ्ट ड्रिंक उसको देते तो ये खास आपको ध्यान रखना है Treatment के दौरान। चौथा ऑप्शन बनता है कि उसको उसके जो हार्ट रेट वगैरह है और ब्लड प्रेशर है और उसका जो मेंटल स्टेटस स्टेटस है वो आपको खास रेगुलर चेक करता रहना है, because heart rate के यहाँ पे हमने सिम्टम देखा कि पेशेंट के हार्ट रेट जो है वो इंक्रीज हो सकते हैं, तो ये खास आप ध्यान रखें। उसके पल्स चेक कर सकते हैं, उसके ब्लड प्रेशर भी मॉनिटर करना जरूरी है, और ज़रूरत पड़ने पर समझे कि पेशेंट को आईवी थेरापी देनी है और दूसरी कोई सपोर्टिव केयर भी उसको देना है तो हॉस्पिटलाइज कर देना चाहिए पेशेंट को कि जिससे और ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो। पांचवा ऑप्शन बनता है या फिर जो छठा ऑप्शन यहाँ पे हम देखें तो वो है IV DRIP का ऑप्शन, because IV fluids जो होते हैं, इंट्रावेनस फ्लूइड जो हम कहते हैं, तो वो कंपेंसेट करते हैं जो फ्लूइड लॉस होता है। तो उसके लिए सबसे पहले आप दे सकते हैं डी फाइव डब्ल्यू, मतलब कि जो ग्लूकोज की बॉटल आती है, या फिर नॉर्मल सलाइन सॉल्यूशन है, डी फाइव डब्ल्यू है, आर एल सॉल्यूशन है, या फिर डी एन एस। तो ये अलग अलग ऑप्शंस बनते हैं आपके पास आईवी फ्लूइड्स के, तो इसमें से कोई भी एक जो पेशेंट को सूट करता हो वो देना चाहिए। फिर जो रीज़न बेस्ड Treatment भी यहाँ पे ज़रूरी है, because समझो कि किसी को डायरिया के कारण डिहाइड्रेशन हुआ है, किसी को वॉमिटिंग के कारण डिहाइड्रेशन होना है, या फिर तीसरे जो कोई रीज़न लाइक कि किसी को ज़्यादा पसीना हो रहा है और उसके कारण ये प्रॉब्लम हो रहा है, तो वो प्रॉब्लम को भी ट्रीट करना ज़रूरी है। तो वॉमिटिंग हो रही है तो वॉमिटिंग के इलाज के लिए जो एंटीमेटिक्स दवाइयाँ जो आती है, जैसे कि ऑन्डेनसेट्रॉन है, डोमपेरिडोन है, मेटोक्लोप्रामाइड है, जैसे बहुत सारी जो एंटीमेटिक्स मेडिकेशंस आती है वो पेशेंट को देनी चाहिए कि जिससे उसकी वॉमिटिंग जो है वो आप रुकवा सके। सेकंड, डायरिया हो रहा है तो जो एंटी डायरियल ड्रग्स है उससे पेशेंट को प्रॉपर ट्रीट करना चाहिए कि जिससे उसका वाटर लॉस जो है वो ज़्यादा ना हो। और तीसरी कंडीशन कि बहुत ज़्यादा पसीना आ रहा है तो पसीना रोकने वाली जो दवाइयाँ जो आती है कि जिसको हम एंटी पर्सपायरेंट कहते हैं वो देना चाहिए। और चौथा रीज़न ये है कि बहुत ज़्यादा यूरिनेशन के कारण डिहाइड्रेशन हो रहा है तो यूरिनेशन फ्रीक्वेंसी कम करने के लिए भी पेशेंट को Treatment देनी चाहिए कि जिससे ये प्रॉब्लम को हम सॉल्व कर सकें। तो जैसे यहाँ पे हम आपने ये सीखा डिहाइड्रेशन के बारे में, ऐसे ही सीखे Medicine कोर्स में बहुत सारी अलग अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में, कौन सी दवा जो है वो यूज़ होती है, उनके डोज क्या होते हैं, side effect, warning and contraindications को एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS की मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर। तो हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं 9016312020 पे Medicine कोर्स को ज्वाइन करने के लिए, या फिर डायरेक्टली हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। So good luck and all the best.